Everyone, this is Saurabh Thakur. और सबसे पहले तो आप सभी लोगों को हैप्पी महाशिवरात्रि, जो जो लोग भी मनाते हैं। मैं भी आज मंदिर जाके आया हूँ, फास्ट भी है मेरा, तो काफ़ी अच्छी वाइब्स आ रही है। वाइब से फिर मैंने सोचा कि क्यों ना आज एक लेक्चर बनाया जाए। तो Alexander Pope पे आज का लेक्चर है। कुछ लोगों ने डिमांड भी किया था Literary Criticism. मैं ऑलरेडी बहुत सारे लेक्चर्स बना चुका हूँ Literary Criticism पे, and I also provide notes for Literary Criticism and Literary Theory and also Cultural Studies and a list for major works which you should read for your UGC NET. तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा अगर आपको इसके नोट्स चाहिए। और उसमें बहुत सारे और भी राइटर्स हैं जो मैंने इंक्लूड किए हैं Literary Theory Criticism के अलग-अलग नोट्स हैं। तो ये Literary Criticism की इस वक्त लेक्चर सीरीज चली है, कुछ लोगों में मैं लेक्चर बनाऊंगा। वैसे मैंने सोचा था Alexander Pope पे नहीं बनाऊंगा, लेकिन बना दिया। चलो let's start, बिना किसी टाइम को वेस्ट करते हुए। Alexander Pope, जैसा कि आप जानते हैं, न्यू क्लासिकल एज का ये राइटर था और पूरा एनलाइटनमेंट एरा की मैं बात करूं तो, अ, ऑगस्टन लिटरेचर है, ऑगस्टन एज की मैं बात करूं तो Alexander Pope का मानना था कि we should follow every rule and regulation while we are writing. जैसे कि हम कोई भी पोएम लिख रहे हैं, कोई भी चीज लिख रहे हैं, हम ड्रामा लिख रहे हैं, कुछ भी लिख रहे हैं, तो हमें जो है क्लासिक्स को फॉलो करना चाहिए। बहुत सारे लोगों को इसने मेंशन किया है, जैसे कि Horace, एरिस्टोटल, लोंजाइनस और होमर, वर्जिल, ऐसे ऐसे लोगों को मेंशन किया कि हमें उन लोगों को फॉलो करना चाहिए, उनका स्टाइल फॉलो करना चाहिए। कोई भी हम पोएम लिख रहे हैं तो उसमें हमें राइम भी इंक्लूड होनी चाहिए, उसमें पर्टिकुलर एक मीटर यूज होना चाहिए, जो कि रोमांटिक्स ने बाद में जाके बिल्कुल उसके, उसको डिफेंड नहीं किया, मतलब कि उसको अपोज किया एक हिसाब से। ठीक है, उन्होंने कहा कि there should not be any kind of rules and regulations in writing. तो रोमांटिक्स ने बिल्कुल फ्री होके वो काम किया। तो Alexander Pope की मैं आज बात कर रहा हूं। He was an English poet, translator and a satirist. Satirist आप समझते हो, रेप ऑफ द लॉक इसने लिखा है, वो एक सटायर है, मॉक हीरोइक है एक हिसाब से। सटायर का मतलब है तंज कसना, किसी पे ताना कसना, किसी को कुछ सुनाना, जैसे कि सास और बहू में चलता है उसी तरीके से। ऑफ द एनलाइटनमेंट एरा, ठीक है, who is considered one of the most prominent English poets of the early eighteen century and exponent of Augustan literature. ये सारी चीजें आपको पता है और मैं इसके आज ज्यादा आपको वर्क्स भी मैं नहीं बताऊंगा। We will discuss Alexander Pope only as a literary critic, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं सटेरिकल एंड डिस्कर्सिव पोएट्री की, तो उसमें आता है आपका the rape of the lock, जो कि आप लोगों ने पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा होगा तो जरूर पढ़ लेना। The Dunciad and An Essay on Criticism, जिसको मैं अभी डिस्कस करूंगा, An Essay on Man, जिसको मैं अभी डिस्कस करूंगा, and for his translation of Homer, ठीक है जी। इलियड वगैरह की इसने जो ट्रांसलेशन की थी उसके लिए भी ये फेमस है। चलो आगे चलते हैं।
सबसे पहले हम बात करते हैं एन एसे ऑन Criticism की। तो it is one of the first major poems written in three parts. देखो ये चीज हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है कि कितने पार्ट्स में, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस UGC NET में पूछे जाते हैं, ठीक है। So this poem is written in three parts, एक पोएम है ये, ठीक है। पब्लिश्ड अनोनिमसली, याद रखना अनोनिमसली पब्लिश किया था 1711 में, तो ठीक है। ये देखो दो क्वेश्चन हमारे यहाँ पक्के हो गए। It is the source of the famous quotation. इसमें फेमस कोटेशन कौन सी है? To err is human, to forgive divine, कि आदमी का काम है गलती करना और परमात्मा का काम है माफ करना। कहते हैं ना कि जो जितना बड़ा होता है वो बड़ा उसी से पता चलता है कि वो माफ कितना करता है। जैसे कि शेक्सपियर का हम देखते हैं तो प्रॉस्पेरो उसमें जो था उसने बाद में सबको माफ कर दिया था। तो उसी तरीके से जो माफी देने वाला जो इंसान होता है असल में वही एक बहुत बड़ा इंसान होता है। गलती, इंसान तो गलती का पुतला है, लेकिन माफी करने वाला ही एक परमात्मा होता है। A little learning is a dangerous thing, जिसे कई बार a little knowledge is a dangerous thing भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये जो दोनों कोटेशन है ये यहीं से आई है, ये को-, ये क्वेश्चंस आए हैं और, और भी आ सकते हैं। And fools rush in where angels fear to tread, ठीक है। ये जो लाइन है इस यहाँ से टाइटल लिया है, शायद ई एम फोस्टर ने भी यहाँ से टाइटल लिया है अपने नॉवल के लिए, तो वो भी आपने याद रखना है कि जो बेवकूफ है वो वहां जाते हैं जहां पे एंजल्स भी जाने से डरती हैं, तो उसी को बेवकूफ कहते हैं। तो एन एसे ऑन Criticism की ये जो छोटी-छोटी इन्फॉर्मेशन है ये अभी आपने याद रख लेना है। आगे चलते हैं जी, ठीक है जी। अब ये कंपोज हुआ था हीरोइक कपलेट्स में, ठीक है। हीरोइक कपलेट्स आप समझते हो, एक लाइन होती है जिसमें कि 10 सिलेबल्स होते हैं, ठीक है, 10 सिलेबल्स होते हैं इसमें, और इसमें 5 फीट होते हैं, ठीक है। और आयम्बिक पेंटामीटर इसमें मीटर यूज होता है, देखो यहाँ पे लिखा भी है, ठीक है, आयम्बिक पेंटामीटर। और कप-, कपलेट्स होते हैं, यानी कि दोहे, जैसे कबीर के दोहे हैं, रहीम के हैं, तो उस तरीके से हीरोइक कपलेट्स में ये लिखा गया। और हीरोइक कपलेट्स में एक पर्टिकुलर हमारा मीटर यूज किया गया है जिसे आयम्बिक पेंटामीटर कहा है, और जिसमें कि 10 सिलेबस, सिलेबल्स होते हैं। तो आप यहाँ पे देख रहे हो कि ये पूरे रूल्स एंड रेगुलेशन से चलने वाला इंसान था, ठीक है। तो अब हम आगे देखेंगे, जब इसकी कोटेशंस आएगी तो उसमें पता चलेगा हमें। And written in the Horatian mode of satire, ठीक है जी। सटायर दो तीन तरह की होती है, होरेशियन होती है और दो तीन और होती है, वो मैं कभी और अलग से जब मैं लिटरेरी टर्म्स की मैं बात करूंगा तो आपको समझाऊंगा, शायद मैंने कभी समझाया भी होगा। होरेशियन सटायर होती है और एक काउलियन भी कुछ ऐसा भी है, तो दो तीन तरह की सटायर होती है, अभी हमने उस पर नहीं जाना है। तो होरेशियन सटायर है, इतना याद रख लेना। देखो हीरोइक कपलेट्स में लिखा है, आयम्बिक पेंटामीटर है, होरेशियन मोड में लिखा है, एक, एक सटायर है, ठीक है, इतना सा आपने याद रख लेना है। It is a verse essay, verse essay भी आप कह सकते हैं, एक हिसाब से एसे है जो कि वर्स में लिखा गया है। Primarily concerned with how writers and critics behave in the new literary commerce of Pope's contemporary age. इसमें इसने पता क्या है, आप अगर देखोगे, अगर आप, आप पढ़ोगे Alexander Pope के बारे में, तो he was of a very short stature, बहुत छोटा था हाइट में, और इसके हम्प भी था, मतलब कि कूब था पीठ में, कुबड़ा जिसे हम कहते हैं, ठीक है, और कुछ बीमारी भी थी इसे, तो बहुत गंदा था देखने में फिजिकली। तो बहुत सारे जो क्रिटिक्स थे They attacked him on the basis of his body. इस, इसकी जो फिजिकल अपीयरेंस थी उसके बेस पे लोग इसे बहुत कटाक्ष करते थे, ठीक है। तो उन चीजों से भी ये दुखी था और इसने इस वर्क में कोशिश की ये बताने की कि एक असली जो क्रिटिक होता है वो कैसा होता है, उसे क्या-क्या करना चाहिए और क्या-क्या नहीं करना चाहिए। पहली बात तो ये है जो ये कहता है कि क्लासेस जो है उन्हें फॉलो करना है। क्लासेस जैसे कि Aristotle, Horace, Longinus, Virgil, Homer, ये सारे लोग जो है हमें इन्हें फॉलो करना चाहिए, ठीक है। पहली चीज तो ये बोलता है, आगे मैं एक्सप्लेन करूंगा। The poem covers a range of good criticism and advice. ये एडवाइस देता है क्रिटिक्स को और गुड Criticism भी है इसमें कि एक गुड Criticism कैसा होना चाहिए। एंड देखो Criticism मैंने आपको बताया, criticism can be negative as well as positive. हम किसी के भी बारे में कुछ भी एनालिसिस अपना दे रहे हैं, कोई भी बा-, बात हम बोल रहे हैं तो वो Criticism है, वो अच्छा भी हो सकता है बुरा भी हो सकता है। And represents many of the chief literary ideals of Pope age. तो अपनी एज में जो इसके, अ, क्रिटिक्स थे उनके बारे में ये कहता है कि उन्हें कैसा कैसा करना चाहिए, कैसे लिखना चाहिए, ठीक है। हाँ जी, तो indeed Pope's poem has been variously called a study and defence of nature. जैसा कि आ-, मैंने आपको बताया भी है और नहीं आपको याद नहीं होगा तो मैं बता देता हूं, जो कि, अ, एनलाइटनमेंट एज थी या फिर हम, अ, न्यू क्लासिसिज्म की बात करें तो उसमें नेचर पे ज्यादा फोकस रहता था। नेचर यानी कि ह्यूमन नेचर, ना कि दूसरा नेचर। जब रोमांटिसिज्म आया तो दूसरे नेचर पे शिफ्ट हो गए, प्रकृति की बात की, बिलवेड की बात की, इन सारी चीजों की बात की। तो ये वाला जो नेचर है, ये, ये वाला नेचर है ह्यूमन नेचर, ठीक है। <coughs> एंड ऑफ विट, विट और नेचर पे इस पे काफी फोकस किया गया, ठीक है। अब विट क्या होता है? विट होता है जब हम हाजिर जवाबी, एक हिसाब से हाजिर जवाबी, जब हम एकदम से किसी चीज का जवाब देते हैं, हम बहुत श्रूड होते हैं, होशियार होते हैं, तो उसे कहते हैं। तो नेचर और विट पे ज्यादा फोकस रहा। The word nature is use 21 times, याद रखना 21 टाइम्स यूज हुआ है क्या? नेचर वर्ड, और विट हुआ है 46 टाइम्स, ठीक है। ये भी हो सकता है कभी पूछा जाए। Given the numerous meanings accumulated in the word nature as it has passed, देखा मैंने आपको बताया रिटर्न टू नेचर, कि भाई अब नेचर पे वापस आ जाओ, ह्यूमन नेचर की बात करो, ठीक है। तो उस पे फोकस था। चलो हाँ, ये एक और क्वेश्चन हमारा पक्का हो जाता है कि कितने पार्ट्स में है ये। एक तो पब्लिशिंग ईयर आपने याद रखना है, इसका जॉनर याद रखना है, कितने पार्ट्स में है वो याद रखना है, ऐसे ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। An essay on criticism is a 3 part poem in which Pope shares his thoughts on the proper rules and etiquettes of, मतलब कि प्रॉपर रूल्स क्या होना चाहिए Criticism के और क्या एटिकेट्स होने चाहिए, ठीक है। क्रिटिक्स असेल पोप्स वर्क, ये मैंने आपको बताया, उसके रिलीजन बेस, उसके बैकग्राउंड, उसका फिजिकल अपीयरेंस पे उसको बहुत ज्यादा लोगों ने ताने मारे, तो उसी का जवाब ये इसमें देता है।
हाँ जी, पार्ट वन की अगर हम बात करें तो Pope explains that both critics and writers should understand the rules of rules for poetry set forth by ancient. भाई चाहे वो क्रिटिक है चाहे कोई भी राइटर है, उन्हें यह समझना चाहिए कि जो हमारे पूर्वजों ने रूल्स सेट किए हैं हमें उसी के हिसाब से चलना है। So these rules are based on the laws of nature such as balance होना चाहिए, सिमेट्री होनी चाहिए, ब्यूटी विदाउट ऑर्नामेंटेशन, मतलब कि ब्यूटी होनी चाहिए लेकिन उसमें ऑर्नामेंटेशन नहीं होना चाहिए, मतलब कि फालतू की चीजें नहीं होनी चाहिए जैसा कि रोमांटिक्स में होता है। तो रोमांटिसिज्म और न्यू क्लासिसिज्म एक हिसाब से बिल्कुल अपोजिट चीजें हैं। To truly first follow nature, ये कहता है पहले नेचर को फॉलो करो। Writers and their critics must have good judgement and wit, मतलब कि राइटर्स जो है और उनके जो क्रिटिक्स हैं उनकी एक जजमेंट जो है वो गुड होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि आप बैड जजमेंट, आप किसी को भी गाली दे रहे हो उसके शक्ल पे, उसके शरीर पे, उस हिसाब से आप उसके राइटिंग को जज कर रहे हो, तो वो आपकी एक बहुत ही धकियानूसी चीज है, ठीक है। तो while it is important for writers to stick to the rules, critics should also understand, भाई राइटर्स अगर रूल्स फॉलो करते हैं तो क्रिटिक्स का भी ये दायित्व तो बनता है कि they also follow the rules, that sometimes new approaches are needed for newly developing truths. Exceptions to the, आप ये पढ़ सकते हो, इतना उसमें कुछ मुश्किल है नहीं, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, इसे पढ़ सकते हो, और नोट्स अगर आप मेरे लोगे तो उसमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन भी आपको मिल पाएगी। तो मैं इसमें यही समझाऊँगा जो कॉम्प्लिकेटेड है। तो exceptions to the rules are only made for particularly intelligent, witty and accomplished authors. कि हाँ ठीक है, कई लोग बहुत इंटेलिजेंट होते हैं, विटी होते हैं, बहुत ही अकम्प्लिश्ड होते हैं, मतलब कि जिन्होंने बहुत कुछ किया है जिंदगी में, उनके लिए हम कह सकते हैं कि चलो कहीं आपने रूल तोड़ भी दिया तो बात चल जाएगी। चलो पार्ट टू में ये क्या कहता है, part two focuses on critics and list of many ways that their criticism is ineffective and inappropriate. तो पार्ट टू में क्या है, कुछ क्रिटिक्स पे इसने फोकस किया है, बहुत सारे तरीके that their criticism बताए हैं इसने कि उन लोगों का जो criticism है वो कैसे इनफेक्टिव है और बहुत ही इनअप्रोप्रिएट है। Some of the common mistakes include, अब मिस्टेक्स सुनना कि considering the part and not the whole of the work. आप किसी भी वर्क के पार्ट को जब जज करते हो तो आपकी एक हिसाब से गलत जजमेंट होती है, वो एक सही criticism नहीं है, बल्कि आप उस वर्क को एज अ होल आपको लेना चाहिए, ठीक है। तो paying attention only to rules and not to content. आप सिर्फ रूल पे भी, ऐसा भी नहीं कि आप सिर्फ रूल पे ही अटेंशन रखो, उसका कंटेंट भी देखो, उसका मीनिंग देखो, उसका देखो कि क्या उसका रेलेवेंस है। तो judging because of metaphor, imagery, style और other less relevant qualities of poems. ये कहता है कि जो मेटाफर, इमेजरी, स्टाइल है बहुत ही लेस, मतलब कि कम इंपॉर्टेंट है वो क्वालिटीज पोएम की, तो अगर आप उसके बेसिस पे भी जज कर रहे हो वो भी गलत है। तो praising work simply because they are new, extreme, foreign और espouse certain points of view. और आप किसी वर्क को प्रेज कर रहे हो सिर्फ इसीलिए कि वो नया वर्क है या फिर कोई फॉरेन है, कोई नई चीज है, तो वो भी गलत है, ठीक है।
तो ये तीन चार जो गलतियां हैं, मिस्टेक्स है जो क्रिटिक्स करते हैं, उसे इसने हाईलाइट किया। पार्ट थ्री में क्या है, the last part of an essay on criticism comes from a more positive and encouraging perspective. Pope explores what makes a great critic. Pope देखता है कि एक क्रिटिक को क्या चीज ग्रेट बनाती है। द आइडियल क्वालिटीज, अब देखो क्रिटिक की आइडियल क्वालिटीज इसने बताई है, जो कि है integrity, humility and courage. Integrity होता है जिसपे कि विश्वास किया जा सके, जो ऑनेस्ट हो। ह्यूमिलिटी होता है हम्बल, जब हम ये सोचे कि हाँ हम से बेहतर और भी कई लोग हैं, हम खुद को अगर किसी और से बेहतर ना समझे, हम्बल रहें, उसको कहा है कि क्रिटिक को ऐसा होना चाहिए और करेज भी होना चाहिए क्रिटिक में। तो ये तीन क्वालिटीज है जो इंपॉर्टेंट है, जो उसने हाईलाइट की है। The poem closes with an extended tribute to the ancient Greek and Roman writers, जैसा कि मैंने बताया, as well as English writers who Pope feels best emulate the ancients. कुछ इंग्लिश राइटर्स की भी इसने लिस्ट बताई है कि जो रोमन राइटर्स है या फिर एंशिएंट्स है उनको फॉलो करते हैं। The best critics are balanced and reflective, कि बोलता है कि जो बेस्ट क्रिटिक्स होते हैं वो बैलेंस्ड होते हैं और रिफ्लेक्टिव भी होते हैं। कंसिडरिंग देयर वर्ड्स केयरफुली, अपने जो वर्ड्स है बहुत केयरफुली यूज करते हैं। Knowing that they make and break authors careers, उनको पता होता है कि उनके जो वर्ड्स है वो किसी भी ऑथर का करियर खराब कर सकता है, तो इसीलिए बहुत सोच समझ के हमें Criticism करना चाहिए। ठीक है, हम रियल लाइफ में भी जब हम कभी किसी के बारे में कुछ बोलते हैं तो हमेशा ध्यान रहे, हम कई बार ऐसी बातें बोल देते हैं जिससे कि अगले के माइंड पे बहुत बुरा असर पड़ सकता है। ठीक है, तो इसीलिए कभी भी बुरा ना बोलें। ठीक है, किसी को नीचा ना दिखाए उसकी कास्ट पे, उसके रिलीजन पे, या फिर उसके फैमिली बैकग्राउंड पे, या फिर उसकी शक्ल पे, कभी भी किसी को नीचा ना दिखाए। ये मेरी भी आपको एडवाइस है। तो Pope contends in the poems, हाँ जो सुंदर है उसकी तारीफ आप कर सकते हो और जो नहीं है उसकी बुराई करने की जरूरत नहीं है। वही है ना कि बुरा किसी का कर ना सको तो भला किसी का मत करना, क्या है भला किसी का कर ना सको तो बुरा किसी का मत करना, वो वाली बात है। तो पोप कंट, क्योंकि सबका एक अपना पर्सपेक्टिव होता है। मैंने पिछले लेक्चर में भी आपको न्यूमोना और डिनोमा की बात बताई थी, ठीक है, न्यूमिना एंड फिनोमिना की बात बताई थी कि हो सकता है कोई चीज जैसी है वो बदसूरत अपने आप में जैसी भी है वो अपने आप में है, लेकिन हमारा जो नजरिया है उसको लेके वो अलग हो सकता है, और हमारे नजरिए में अगर कोई गंदा है तो जरूरी नहीं है कि वो किसी और के नजरिए में भी गंदा हो, तो इसीलिए किसी को गंदा मत बोलो, बात खत्म। तो Pope contends in the poem's opening couplet, हाँ जी, तो ओपनिंग लाइन है ना, ओपनिंग एंड एंडिंग लाइन हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो ओपनिंग लाइन में, ओपनिंग कपलेट में बोलता है दैट बैड Criticism जो है ना does greater harm than bad writing, कि बैड राइटिंग से इतना नुकसान नहीं होता जितना बैड Criticism से होता है। तो it is hard to say if greater want of skill appear in writing और इन जजिंग इल। ये बहुत ही फेमस लाइन है, इसको आपने याद कर ही लेना है। ये ऐसे इन Criticism, essay on Criticism की ओपनिंग लाइन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। But of the two less dangerous is the offence, इसको पढ़ लेना आपने, है ना, ये समझाने की चीज है नहीं, ये याद रखने वाली चीज है।
चलो एंडिंग लाइंस ये है इसकी, इसको भी आपने याद रख लेना। Careless of censure not too fond of fame, still pleased to praise yet not afraid to blame, averse alike to flatter और offend, not free from faults nor yet too vain to mend. मेरा फोकस इस लेक्चर में सिर्फ आपको इसके क्रिटिकल आइडिया से अवगत करवाने का है। अगर पोएम को लाइन टू लाइन एक्सप्लेन करना है तो उसके लिए एक पूरा एक अलग लेक्चर बनाना पड़ेगा, है ना। तो इसीलिए आपने सिर्फ अभी इतना याद रखना, क्योंकि हमें UGC NET की तैयारी करनी है, ओपनिंग लाइन, एंडिंग लाइन और जो जो चीजें मैं इंफॉर्मेशन आपको दे रहा हूं वो इंपॉर्टेंट है। चलो अब कुछ और लाइंस इसकी देख लेते हैं। Pope also says true ease in writing comes from art not chance. की भाई राइटिंग जो है ना वो एक आर्ट है जिसे अर्न किया जाता है, वो बाय चांस नहीं होता है। As those move easiest who have learn to dance, कि वही लोग इजीएस्ट मूव करते हैं जिन्होंने डांस करना सीखा होता है। तो मतलब कि राइटिंग एक आर्ट है, जस्ट लाइक डांस और सिंगिंग और music, writing is also an art, ठीक है। तो वो हमें सीखना पड़ेगा। तो ये लाइन भी इसमें है। पार्ट टू में एक लाइन है little learning is dangerous thing, जो कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया। तो ये पार्ट टू में है, कभी ये क्वेश्चन आ गया तो ये भी आपने ध्यान रखना है। ड्रिंक डीप और taste not the pear in spring, ठीक है। To err is human to forgive divine, ये भी इसी Essay on Criticism में ही है, ठीक है, इतना आपने याद रखना है, क्योंकि Essay on Man भी अभी आने वाला है, उसमें भी कुछ कोटेशंस है, उसमें और इसमें आप कंफ्यूज हो सकते हो कि कौन सी कोटेशन कौन सी पोएम में है, तो वही याद रखने वाली चीज है। An Essay on Criticism was famously, हाँ जी, कुछ लोगों ने इसे अटैक भी किया था, ठीक है, जैसे कि जॉन डेनिस है, इसने इसे अटैक भी किया Essay on Criticism को, who is mentioned mockingly in the work, consequently Dennis also appears in, फिर पोप ने उसे क्रिटिसाइज किया अपनी डंसियाड में, इतना सा याद रख लेना। थॉमस राइमर और जोनाथन स्विफ्ट ने भी इसे क्रिटिसाइज किया। राइमर का जो स्ट्रॉन्गेस्ट क्रिटिक था, उसने कुछ बात बोली थी कि हमारे जो देश में क्रिटिक्स एक भेड़िए की तरह आए और मतलब उनके रास्ते में जो भी आ रहा है उनको क्रिटिसाइज करते गए, क्योंकि Alexander Pope जो था, he was a great critic and he was a very radical and harsh critic, मतलब कि ढंग से बजाता था वो किसी की भी, जिसकी भी बजाता था, तो बहुत हार्श था वो। क्यों? क्योंकि उसने खुद वो चीजें सही थी रियल लाइफ में, तो इसीलिए उसका जो Criticism था बहुत हार्श था, स्ट्रांग था। हाँ, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट कोटेशंस और हैं जो मैं उसमें नहीं लाया हूं, वो इसमें है जो मैंने पहले नहीं बताई। तो words are like leaves and where they most abound, much fruit of sense beneath is rarely found. Words जो है वो पत्तियों की तरह है और जहां वो ज्यादातर पाए जाते हैं, much fruit of sense beneath is rarely found, मतलब कि उन पत्ती, वो पत्तियां जहां दबी होती है ना, वहां फ्रूट्स कम लगते हैं, कुछ इस तरह की बातें हैं, ठीक है। तो our judgments like our watches, none go just alike yet each believes. चलो अब देखो इसमें हम आयम्बिक पेंटामीटर की बात करते हैं तो सिलेबल देखते हैं।
सिलेबल देखो, पहला सिलेबल जजमेंट, दूसरा, तीसरा लाइक, एक जब वॉवल साउंड आती है तो सिलेबल है, ठीक है, लाइक I की आवाज आई, एक और सिलेबल आर, एक और सिलेबल वॉचेज, दो सिलेबल इसमें है, नन में एक वॉवल साउंड आ रही है, तो ये कितना हुआ, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ ही हुआ, ये दस होना चाहिए था वैसे। इसमें गो में एक है, जस्ट में एक है, अलाइक, अलाइक में दो है, येट में एक है, ईच में एक है, बिलीव्स में दो है, हिज ओन, तो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, और ये एक यहाँ है दस। तो नीचे वाली लाइन में आप देख सकते हो दस सिलेबल्स है पूरे, ठीक है। तो दस सिलेबस जो होते हैं, ये जो दो सिलेबल का एक ग्रुप होता है इसे हम फीट कहते हैं, ठीक है। तो ये पांच होते हैं इसमें, ठीक है, ये एक दो तीन चार पांच, तो ये पांच फीट बन गए, तो मतलब कि आयम्बिक पेंटामीटर बन गया, ठीक है। तो ऐसी चीजें हैं, ये हर एक चीज पूरा रूल्स एंड रेगुलेशंस में लिखा करता था। Man must be taught as if you taught them not, and things unknown proposed as things forgot. True wit is nature, हाँ जी ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, ये वाली बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे पूरा जो एनलाइटनमेंट एरा या फिर न्यू क्लासिसिज्म है वो डिफाइन होता है। ट्रू विट इज नेचर, मतलब कि human nature to advantage dressed, what oft was thought but never so well express, जिसे कभी अच्छे से एक्सप्रेस नहीं किया गया, तो उस पर हमें फोकस करना है। तो समथिंग हुज ट्रूथ, तो ये लाइन आपने याद रख लेनी है कहाँ पे है और इसका क्या मीनिंग है, ठीक है। चलो कुछ और लाइन से ये आप पढ़ लेना, ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट लो, कुछ भी ले लो, इसको पढ़ लेना। हाँ जी, एन Essay on Man, अब ये आ गया अगला वर्क हमारे पास। तो पब्लिश कब हुआ है, 1733 में वैसे कंसीडर करते हैं इसे, ठीक है। हाँ जी, डेडिकेटेड किसको है, देखो एक क्वेश्चन पक्का हो गया 1733, और दूसरा क्वेश्चन क्या है, किसको डेडिकेटेड है, Henry S, Henry Saint John को, जो कि ये, ये था बोलिंगब्रोक जो भी है। इसीलिए इसकी जो पहली लाइन है उस वो क-, कैसे शुरू होती है, अवेक सेंट जोन। हो सकता है ऐसा क्वेश्चन आ जाए that which work of Alexander Pope starts with the line awake Saint John, और वहां पे ऑप्शन में हो Essay on Criticism, Essay on Man, Dunciad और रेप ऑफ द लॉ, कुछ ऐसा। तो इस तरह से आपका आंसर निकलेगा Essay on Man. It is an effort to rationalise और rather vindicate the ways of God to man. तो इसका जो थीम है इस वर्क का वो है vindicate the ways of God to man. अब पैराडाइज लॉस्ट का भी कुछ ऐसा ही थीम था, वो था जस्टिफाई, यहां है विंडिकेट, मतलब दोनों का सेम ही होता है, ठीक है, the ways of God to man. तो मतलब इसमें कुछ चेन ऑफ बीइंग की बात की है, उसमें बताया है कि जो, अ, ह्यूमन बीइंग है उनका कौन सा प्लेस है, मतलब कि उसको प्लांट्स एंड एनिमल से ऊपर रखा है, ठीक है, पोप ने। तो it is concern with the natural order God has decreed for man, कि गॉड ने डिक्री किया है, मतलब कि ऑर्डर दिया है मैन के लिए कि ये इस ऑर्डर में होना चाहिए। Because man can not know God's purposes, he can not complain about his position in the great chain of being. क्योंकि इंसान को भगवान के पर्पसेस पता नहीं है तो वो नहीं कंप्लेन कर सकता अपनी पोजीशन को लेके कि मुझे यहाँ पर क्यों डाल दिया, ठीक है। एंड उसे एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि what ever is is right. तो ये वाली लाइन भी इसमें है, याद रखना। इसी थीम को, अ, वोल्टेयर ने अपने कैंडिडा में प्रदर्शित किया है या फिर लेकर आए हैं। किस, कौन सा theme? What is is right, जो है सही है, ठीक है। हाँ जी, ये इंपॉर्टेंट चीजें हैं, ये भी हीरोइक कपलेट में है, ठीक है, ये भी हीरोइक कपलेट में है, अ, और फोर एपिसल्स में है। Essay on Criticism था थ्री पार्ट्स में और Essay on Man है फोर पार्ट्स में। पब्लिशिंग ईयर याद रखना है, ठीक है। हाँ जी, ट्वेंटी नाइन में शुरू किया, थर्टी वन में, अ, तीन एपिसोड्स कंप्लीट किए, फिर वो थर्टी थ्री में पब्लिश हुए विद द फोर्थ एपिसोड। तो थर्टी थ्री में ही पूरे चार एपिसोड्स जो है वो पब्लिश हुए। The poem was originally anonymously था, Pope did not admit authorship. Authorship जो है थर्टी फाइव तक एडमिट नहीं की थी पोप ने, ठीक है। तो it is conceived as part of a larger work that Pope never completed. शायद ये किसी ऐसे वर्क का पार्ट था जिसे ये कंप्लीट नहीं कर पाया, शायद इसने और भी लिखना होगा लेकिन हो नहीं पाया। तो ये चीजें याद रखनी है, इंपॉर्टेंट चीजें। तो ब्रीफ समरी की अगर हम बात करें तो फर्स्ट एपिसोड में क्या है, relation between humans and the universe, ठीक है। सेकंड में क्या है, ह्यूमंस एज इंडिविजुअल्स को ये डिस्कस करता है कि ह्यूमन एज इंडिविजुअल्स कैसे हैं। थर्ड एपिसोड में addresses the relationship between the individual और सोसाइटी के बीच में रिलेशनशिप कौन से में है, थर्ड एपिसोड में। फोर्थ में क्या है, questions the potential of the individual for happiness, कि जो इंडिविजुअल का कितना पोटेंशियल है हैप्पीनेस को अचीव करने का। And Essay on Man describes the order of the universe in terms of hierarchy. मैंने बताया हायरार्की में रखा है भगवान, फिर इंसान, फूल पत्ते जो भी है सारी चीजें, और chain of being. By virtue of their ability to reason humans are placed above animals and plants in, क्योंकि ह्यूमन के पास एबिलिटी है रीजन की, फैक्ट्स की, ठीक है, तो इसीलिए उन्हें प्लांट्स एंड एनिमल से ऊपर रखा गया है। वोल्टेयर ने कुछ बात बोली है, अब क्रिटिकल कोटेशंस भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। Essay on Man के लिए वोल्टेयर ने क्या बात बोली है, the most beautiful, the most useful, the most sublime didactic poem ever written in any language. तो ये क्वेश्चन आ सकता है, ऐसे ऐसे क्वेश्चन कई बार आ जाते हैं। रूसो ने क्या कहा है, wrote to Voltaire admiring the poem, उसने वोल्टेयर को यह बात कही है Essay on Man के बारे में, that it softens my ills and brings me patience. ये मेरी बीमारियां सारी ना बड़ी ढीली, बड़ी सॉफ्ट कर देता है और मेरे अंदर पेशेंस लेकर आता है, मतलब बहुत मजा आता है। तो ये दो कोटेशंस बोली Essay on Man के बारे में, दो बहुत बड़े-बड़े फिलोसोफर्स राइटर्स ने। चलो जी, ओपनिंग लाइन है इसकी, awake my Saint John, leave all meaner things, To low ambition and the pride of kings. ये इसकी ओपनिंग लाइन है और ये एपिसल वन की ओपनिंग लाइन है, ठीक है, और ये एंडिंग लाइन है एपिसल फोर की, जो एंडिंग लाइन है वो एंडिंग लाइन आप यहां से देख सकते हैं, that virtue only makes our bliss below and all our knowledge is ourselves to know. कहीं ऐसी लाइन आ गई, कौन सी पोएम की एंडिंग लाइन है, ऐसा क्वेश्चन आ जाता है कई बार, तो याद रख लेना। Pope's thesis is that man has learned about nature and God's creation through. अब ये पोप कहता है कि इंसान ने ना science से बहुत कुछ सीख लिया और उसे लगता है कि अब science ही सब कुछ है, हम लोग ही सब कुछ है, भगवान कुछ नहीं है। मतलब कि स्पिरिचुअलिटी से कहीं आगे वो science को मानते हैं। तो उसी चीज को इसने कहा है, क्या कहा है कि कौन सी science has given man power, ठीक है, but having become intoxicated by this power man has begun to think that he is imitating God. उसे लगता है कि वो भगवान की ही नकल कर रहा है science को सीख के। In response Pope declares this species of man to be, वो बोलता है कि जो इंसान है ना मैन, वो एक बेवकूफ है, फूल है, एब्सेंट ऑफ नॉलेज, इसके पास ना तो नॉलेज है, एंड प्लेग्ड बाय इग्नोरेंस, और वो इग्नोरेंस से ग्रसित है, ठीक है, इग्नोरेंस नामक बीमारी। कहाँ गया मेरा पेन, पेन ही नहीं दिख रहा है मुझे। In spite of all the progress achieved through science, Pope argues that humanity should make a study of itself and not debase the spiritual essence of world with earthly science. ठीक है कि अपनी उसे स्टडी करनी चाहिए और स्पिरिचुअल एसेंस को अर्थली जो science साइंटिफिक जो इवोल्यूशन हुई है उससे कंपेयर नहीं करना चाहिए। Since the two are diametrically oppose, क्योंकि दोनों चीजें बहुत अपोजिट है। Man should presume not God, not God to scan, जो कोटेशन में आपने देखा। चलो टाइम ना वेस्ट करते हुए ज्यादा डेप्थ में नहीं जाएंगे, और ये है आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट कोटेशंस Essay on Man से। नो देन थाईसेल्फ बहुत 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 फेमस है, बहुत फेमस कोटेशन है। Know then thyself, presume not God to scan, मतलब कि खुद को जानो, सब कुछ गॉड पे निर्भर मत रहो कि भाई गॉड ही सब कुछ करेगा, है ना। The proper study of mankind is man. अगर मैनकाइंड की प्रॉपर स्टडी करना चाहते हो तो मैन की स्टडी करनी पड़ेगी, यानी कि इंसान की स्टडी करनी पड़ेगी, तभी आप इंसान को जा, जान पाओगे, ठीक है। तो hope springs eternal in the human breast, man ever is but always to be blessed. ये याद रख लेना, पढ़ लेना इन कोटेशन को। And spite of pride in erring reason spite, one truth is clear, whatever is is right. देखो ये तो थीम है, whatever is is right, जो भी है ठीक है, आपको मानना पड़ेगा, इंसान को बोल रहा है। तो ये कोटेशंस आपने पढ़ लेना, याद रख लेना कि कौन से वर्क की है। Thank you, खत्म हो गया लेक्चर, मुझे लगा और भी होगा। <laughs> अच्छा, तो मैंने कर दिया और मैं उम्मीद करता हूं कि मैंने काफी सारी इंफॉर्मेशन आपको देने की कोशिश तो की है और आप, मैं उम्मीद करता हूं आपको पसंद भी आए। आप मेरे नोट्स ले सकते हो Literary Criticism के भी और Literary Theory के भी। आप जब लिंक पे क्लिक करोगे तो आपको वहां पर डिटेल्स मिल जाएगी उस नोट्स के बारे में, कितने पेजेस है, कौन-कौन से टॉपिक्स है, क्या-क्या है। उसके बाद नेक्स्ट पे जाके आपको पे करना होगा। पे के बाद मैं आपको थोड़ा बता देता हूं, आपको जिस पेज पे आप पेमेंट करते हो यूपीआई कुछ भी, वापिस आप उसी पेज पे आइए, वहां पे आपको एक दूसरे पेज के लिए रीडायरेक्ट करेगा। रीडायरेक्ट करेगा तो आपके पास एक थोड़ा सा वेट करना है और वहां पे एक पीडीएफ ओपन होके आएगी, तो वो पीडीएफ आपको वहां से डाउनलोड कर लेनी है। कोई भी दिक्कत आती है डिस्क्रिप्शन में ही मेरा मेल आईडी है, पेमेंट से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है आप मुझे मेल कर सकते हो, ठीक है। तो ये था आज का लेक्चर। आने वाले टाइम में एक ऐप भी लॉन्च करने वाला हूं, उसका भी आप लिंक ढूंढ लेना डिस्क्रिप्शन में, उसको इंस्टॉल कर लेना, सारी चीजें आपको वहां मिल जाएगी। क्योंकि लेक्चर देखो एक बार बनता है, पता नहीं कितने सालों तक यही लेक्चर चलता रहेगा, तो आने वाले टाइम की जो चीजें हैं वो मैं अभी आपको <laughs> बताना चाहता हूँ, ठीक है। ओके बाय, फिर से हैप्पी महाशिवरात्रि। और आप जिससे भी प्यार करते हो, आपकी जोड़ी शिवरात्रि <laughs> शिव जी और पार्वती की ही तरह बनी रहे और आपको प्राप्त हो आपका प्यार, मेरी यही दुआ है, यही कामना है। और तब तक के लिए खुश रहिए, आबाद रहिए, किसी की जान तो किसी की फरियाद रहिए। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, मेरा एक व्लॉगिंग चैनल भी है, वो भी डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, उसको भी देखना, मेरे व्लॉग्स देखना, वो भी चैनल सब्सक्राइब करना और मजे लेना। Okay bye.